Saar Success में आप सभी का स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Indian Foreign Policy से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट MCQs के बारे में, और ये लेक्चर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि मैंने इस लेक्चर में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को फ्रेम किया है। तो इस लेक्चर को आपने लास्ट तक देखना, और ख़ास बात यह भी है कि इस लेक्चर में आपको फुल एक्सप्लेनेशन भी मिलेगी। पहला प्रश्न है, टर्म नैम 2.0 को किसने कॉइन किया था? तो हमारे पास ऑप्शंस है, पहला नेहरू, दूसरा सुनील खिलनानी, तीसरा वी के मेनन और चौथा आई के गुजराल। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी, सुनील खिलनानी। कैसे होगा इसको थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। तो सुनील खिलनानी ने ही नैम 2.0 को कॉइन किया था और नैम अर्थात नॉन अलाइनमेंट 2.0 भारत की 21वीं शताब्दी की एक फॉरेन और स्ट्रेटेजिक पॉलिसी रही है। सुनील खिलनानी ने राजीव कुमार, प्रताप भानु मेहता, प्रकाश मेनन, श्रीनाथ राघवन और श्याम शरण के साथ मिलकर 2013 में एक डॉक्यूमेंट लिखा था जिसका नाम है non alignment 2.0, a foreign and strategic policy for India in the twenty first century. और ये जो डॉक्यूमेंट है अर्थात नैम 2.0 भारत को 21वीं शताब्दी में इंटरनेशनल रिलेशन या फिर वर्ल्ड अफेयर्स में एक लीडिंग प्लेयर के रूप में देखता है। क्वेश्चन टू, शिमला समझौते पर कब हस्ताक्षर किए गए थे? हमारे पास ऑप्शंस है, पहला 1 जुलाई 1972, दूसरा 2 जुलाई 1972, तीसरा 3 जुलाई 1972 और चौथा 4 जुलाई 1971। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी, 2 जुलाई 1972। कैसे, इसको थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। तो शिमला समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे 2 जुलाई 1972 को और ये इफेक्ट में आया था 4 अगस्त 1972 को और इस पर साइन किए थे इंदिरा गांधी और जुल्फिकार अली भुट्टो ने। और 1971 में जो वॉर हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के बीच, उसको ख़त्म करने के लिए शिमला में ये समझौता हुआ था। इसी वजह से इसको शिमला एकॉर्ड या फिर शिमला एग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन थ्री है, स्क्रीन पर जितने भी आपको एग्रीमेंट्स या फिर पैक्ट्स दिखाई दे रहे हैं इनको आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में रीअरेंज करने हैं। जैसे Farakka barrage agreement, treaty of peace and friendship India and Nepal, India USSR friendship treaty, Sirimavo Shastri pact. तो ये रहे स्क्रीन पर आपके पास कुछ options A B C D. तो आप वीडियो को पॉज करके आंसर दे सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी। कैसे होगा इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेते हैं। तो treaty of peace and friendship India और नेपाल के बीच 1950 को होती है। श्रीमावो शास्त्री पैक्ट 1964 को होता है। इंडिया यूएसएसआर फ्रेंडशिप ट्रीटी 1971 को होती है और फरक्का बैरेज एग्रीमेंट इंडिया और बांग्लादेश के बीच 2008 को होता है।
क्वेश्चन नंबर फोर, यह किसने कहा था कि आप अपने दोस्त बदल सकते हैं, पड़ोसी को नहीं बदल सकते हैं? तो ये है कुछ ऑप्शंस। पहला अटल बिहारी वाजपेयी, दूसरा पंडित नेहरू, तीसरा इंदिरा गांधी, चौथा नरेंद्र मोदी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए अटल बिहारी वाजपेयी, क्योंकि अटल बिहारी वाजपेयी ने ये कहा था कि you can change your friends but not neighbours. इस क्वेश्चन में आपको स्क्रीन पर जितनी भी स्टेटमेंट्स दिखाई दे रही है इनमें से आपको करेक्ट स्टेटमेंट्स को चूज करना है। जैसे पहली स्टेटमेंट है smiling Buddha 1974 code name of India's first nuclear explosion. दूसरी स्टेटमेंट है operation Parakram code name of India second nuclear explosion. तीसरी स्टेटमेंट है operation Meghdoot code name of Indian armed forces in 1984 in Siachen conflict. Fourth statement है operation Woodrose Indian military activity after operation Blue Star from 1984 to 1992। तो इन स्टेटमेंट्स में से आपको करेक्ट स्टेटमेंट का चुनाव करना है। तो ये रहे आपके पास ऑप्शंस, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी। कैसे होगा इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो भारत ने 1974 में पहला परमाणु परीक्षण किया था जिसका कोड नाम था स्माइलिंग बुद्धा। वहीं भारत ने दूसरा परमाणु परीक्षण उन्नीस सौ अट्ठानवे में किया था जिसका कोड नेम था ऑपरेशन शक्ति। वहीं ऑपरेशन मेघदूत भारत की जो इंडियन आर्म्ड फोर्सेज रही है उन्नीस सौ चौरासी में सियाचिन कॉन्फ्लिक्ट से संबंधित, उसका कोड नेम था। वहीं ऑपरेशन वुडरोज इंडियन मिलिट्री एक एक्टिविटी रही है जो कि ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद पंजाब में उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ बानवे के बीच रही थी। हमारे पास अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश भारत की न्यूक्लियर पॉलिसी को न्यूक्लियर ब्लैकमेल के रूप में देखता है? हमारे पास स्क्रीन पर कुछ ऑप्शंस हैं। पहला चाइना, दूसरा पाकिस्तान, तीसरा यूएसए, चौथा श्रीलंका। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए, चाइना ही भारत की जो न्यूक्लियर पॉलिसी रही है उसको न्यूक्लियर ब्लैकमेल के रूप में देखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय विदेश नीति से जुड़े इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और उनके लीडर्स जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं इनको आपस में मैच करना है। जैसे genuine name, hyper realism, act east policy, neighbourhood first policy, look west policy, good neighbours policy. तो ये रहे स्क्रीन पर आपके कुछ ऑप्शंस ए, बी, सी और डी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी। कैसे होगा इसको भी डिटेल में समझ लेते हैं। तो जेन्युइन नेम का जो कंसेप्ट है वो दिया था मोरारजी देसाई ने। हाइपर रियलिज्म से जुड़े हैं इंदिरा गांधी। वहीं एक्ट ईस्ट पॉलिसी की बात 2014 में मोदी ने की थी। नाइबरहुड फर्स्ट पॉलिसी की बात भी मोदी ने 2014 में की थी। वहीं लुक वेस्ट पॉलिसी को मनमोहन सिंह ने 2005 में शुरू किया था। वहीं गुड नाइबर्स पॉलिसी को 1996 में आई के गुजराल ने दिया था, जिसे कि gujral doctrine के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है लाहौर डिक्लेरेशन, जिसे हम लाहौर बस इनिशिएटिव के नाम से भी जानते हैं, उसका ऑफिशियल नाम है ए दोस्ती है सरहद, बी सदाए सरहद, टी सरहद ए दोस्ती और डी सरहद ए सदा। तो इसका करेक्ट आंसर है बी सदा ए सरहद। कैसे हैं इसको थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। तो ये ऑफिशियली जाना जाता है सदा ए सरहद और इसको शुरू किया था 19 फरवरी 1999 को। हालांकि ये जो बस सर्विस है इसको रोक दिया गया था तब जब 2001 में भारतीय पार्लियामेंट पर आतंकवादी हमला हुआ था और इस बस की शुरुआत या फिर इस बस सर्विस की शुरुआत की थी भारतीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और पाकिस्तानी प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्क्रीन पर आपको कुछ बुक्स और उनके ऑथर्स दिए गए हैं, तो इनको आपको मैच करना है। पहली बुक है new dimensions of India's foreign policy, दूसरी है India as an emerging power, तीसरी है इफेक्टिव डेस्पोटिज्म और चौथी है क्रॉसिंग द रूबिकॉन। तो ये है आपके ऑप्शंस ए, बी, सी और डी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी। कैसे होगा इसको थोड़ा सा अच्छे से समझ लेते हैं। तो ये है एक तरफ बुक, दूसरी तरफ author. New dimensions of India's foreign policy उन्नीस सौ उनासी में लिखी है अटल बिहारी वाजपेयी ने। इंडिया एज एमर्जिंग पावर 2002 में लिखी है सुमित गांगुली ने। इफेक्टिव डेस्पोटिज्म उन्नीस सौ तिरानवे में लिखी है डेविड एम मेलोन ने और क्रॉसिंग द रूबिकॉन 2003 में पब्लिश या फिर लिखी है राजा मोहन ने। इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन है, आपको एक तरफ मिलिट्री एक्सरसाइजेज दिखाई दे रही है, दूसरी तरफ कंट्रीज दिखाई दे रही है, तो आपको इन मिलिट्री एक्सरसाइजेज को उन कंट्रीज के साथ मिलानी है जिनके साथ भारत ने मिलिट्री एक्सरसाइजेज की है, जैसे हैंड इन हैंड, वज्र प्रहार, युद्ध अभ्यास, अजय वॉरियर, सूर्य किरण। तो आपके पास कुछ ऑप्शंस हैं ए, बी, सी और डी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी। कैसे होगा इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। तो हैंड इन हैंड जो मिलिट्री अभ्यास रहा है या फिर एक्सरसाइज रही है वो इंडिया और चाइना के बीच है। वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास इंडिया और यूएसए के बीच है। वहीं Ajay warrior India and UK के बीच है जो कि 2008 में स्टार्ट हुई थी। और सूर्य किरण इंडिया और नेपाल के बीच मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि 2011 में शुरू हुई थी।